हेलो गाइस स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चनल टेक्टू वेक में और मैं अंकित कुमार गाइस आपका तहे दिल से स्वागत करता हूँ हमारे यूट्यूब चनल टेक्टू वेक में और गाईज आज का ये वीडियो हमारा होने बाला है पंचायद दरपन पोटल से संबंधित गाईज इस पोटल पे अभी आपको जैसे की मालूम होगा गाईज की अभी जन पतनीधियों की जानकारी आपको पंचायद दरपन पोटल पे अपडेट करना है सभी जन पतनीधियो की चाहिए सरपंच महोदय हो पंच महोदय हो या उफ सरपंच महोदय हो सभी की जानकारी आपको पोर्टल में अपडेट करना है उनका वार्ड आपको नाम पिता का नाम मोबाइल नमर बैंक की डिटेल फोटो ये सारी चीज आपको जो वो प्रोफाइल का पंजियन इनका हमे करना है इसी प्रकार जनपदस्तर से भी गाईस सभी बार्ड मेंबर जो जनपद पंचात के सभी बार्ड मेंबर है उनके डीटेल अपडेट होगी गाईस उसके बाद इसी प्रकार जिला पंचात के लोगिन से जिला पंचात सदस्तों की अध्यक्ष की उपध्यक्ष महोदय क सब ही की profile इसी तरह से update हो रही है क्योंकि इनके यदि सासन को इन्हें किसी प्रकार की योजनाओं का लाव यह फिर किसी प्रकार के वेतन बत्ते यदि प्रोसाहन रासी दी जाएगी तो direct उनको वेंग खाते में जो हो वो सासन की तरफ से अंत्रित कर दी जाएगी तो इसलिए यहाँ पर पोटल पर जानकारी update कराई जा रही है तो चुकि आज के इस वेडियो में हम ग्राम पंचायत की detail दिखेंगे कि ग्राम पंचायत इस तरह पे आप सरपंच महोदय और उप सरपंच महोदय की detail आप कैसे पंचायत दरपर पर पोटल पे profile पंजियन करेंगे तो इस इस डाइस वाले option पर कर लेना है कि जब आप इस वाले option पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक option दिखाए देगा गाईस मैं आपको दिखा देता हूं जन प्रतिनीधी प्रवंधन वाला option दिखाए दे रहा है तो simply आपको इस जन प्रतिनीधी प्रवंधन वाले option पर क लिख करना है उसके बाद आपको यहाँ पर चुनाओ की आउधी यहाँ पर 2022 से 27 दिखाई दी रही है गाई डिफॉल्ट आएगा उसके बाद नाम आपको अंग्रेजी में लिखना है जिनको भी आप अपडेट करना चाहते हैं उसके बाद नाम हिंदी में फिर पिता का नाम लिखेंगे आप टाइप करिए। एसके बाद इनके मेल है फीमेल है टाइप करिए। उसके बाद S.C.H.T.O.B.C में वर्ग सेलक्ट करिए। पदनाम सरपन्छे सरपन्छे पंछे क्या है उसके बाद जनको भी आप आड़ कर रहे हैं उनका मोबाइल नम्मर सेक्षणिक योगता कितने पढ़े हैं प्राइमरी है मिडल है हाई इसकूल है हाई सेकंडरी है सनातक है जो भी है कर सकते हैं तर्च उसके बाद आई यू आप कितनी यर है आप बरस में आयू टाइप करेंगे एकशिक वार्ड क्या वार्ड कि यहां से उनका एड्रेस आपको टाइप कर देना है और इसके बाद पहते ने दिया को पंजिकरत करें वाले और उप्शन पिया आपको कलीक कर देना है तो चलिए आप अप्लोड कर देंगे तो फोटो अफलोड करने के बाद जब फोटो अपलोड सक्सेश्फुली हो जा के बाद हम हैं जो ह। वो bank के व्यूरल करना देट करना है जान पितरी निधियों क तो 5 पर बेंक मेरां वाले ऐसंट पर करेंगे कले कुलिक करेंगे तो यहां-पर अध्यतन वाले आपसंट पे जब आप किलिक करेंगे प्रहसके बाद IFSC ौड आपके समनीökहान पर दिखाई दिखाई तो चलिए हम IFSC ौड यहान पर से टाइप पे कल लेती हैं फ़र्ण्स IFSC ूड टाइप करने के बाद IFSC ॉड हमने टाइप कर दिया है उसके बाद क्या करेंगे कर निया है यहाँ पर आप तो आप गाइज बैंक खाता टाइब करेंगे, तो बैंक हाता मऩशमfamily जब आप अइप करेंगे। यह गाइस यहां से बैंक का विबराण आटोमेटिक ले लेगा उसके बाद आप यहां से बैंक खाता संख्या जो वो टाइप करेंगे और अध्यतन वाले अप्सन पर करेंगे जब आप पोर्टल पर फाइनली बैंक डिटेल अप्डेट कर देंगे तो बैंक की जानकारी वाला सेक्षन उस पर्टिकुलर मेंबर की यानि की जन पतर ने थी कि जिनकी भी आप बैंक डिटेल अप्डेट करेंगे यहां पर फूफाइल की इस्तिती पूरी यहां पर दिखा आप फाइनल प्रोफाइल लौक करने से पहले तक यहां पर जो भी जन कर आपको जो हो जुब अपडेट करना है सम बन्हीं तो आप कर सकते हैं उसके बाद आप करेंगे क्या back, back करने के बाद है चुकि हमने यहाँ पर तीन काम कर लिये हैं एक काम हमने कौन से कर लिया है सबसे पहले तो हमने उनको profile को पंजियन कर दिया है profile पंजिकरत कर दिया है profile हमने यहाँ पर पंजिकरत कर दिया है photo भी update कर दिया है बैंक का विबराण भी हमने जो अपडेट कर दिया है उसके बाद आब आप प्रतिनिधी की सरपंच महदय हैं इनकी प्रोफाइल को लॉक करूंगा तो प्रोफाइल लॉक करें वाले अप्शन पर किलिक करने के बाद गाईज यहां पर आप उस पर्टिकुलर डेटेल में किसी भी प्रकार का कोई अप्डेशन नहीं कर पाएंगे आपको एक बार रीचेक कर लेना है सा जनकरी में संसुधन नहीं किया जाएगा तो एक बार लॉक कर दिए तो फाइनेली लॉक हो जाएगी उसके बार चलिए हम इस से लॉक करें वाले उप्सन पर कर देते हैं क्लिक जब आप profile finally lock कर देंगे तो हमने profile को lock कर दिया है उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं view registered जो हो रिप्रेजेंटेटिव यानि कि जो हमने representative को registered किया है उनको आप यहाँ से देख सकते हैं तो हमने किनको registered किया है profile के स्थिती बंद हो गई है यहाँ पर से हमने इनकर registration किया है आप देख सकते हैं इसी प्रकार आप उप सरपंच महोदय का और बागी सभी लोगों को आज की जो हो profile आप lock करेंगे तो उसके बाद profile finally आपकी lock हो जाएगी तो सभी को एक एक करके एड करना है और इसी प्रकार से lock आपको करना है तो practical के लिए मैंने एक के detail आपको lock करके बताएगा इस उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो में जानकर ही समझ में आ गई होगी और वीडियो में यदि आपको कोई भी संका है या किसी भी से पर आपको जानना है तो आप मुझे कमेंट कीजेगा मैं उसको जवाब आपको कमेंट बॉक्स में जरूर दूँगा और गाइस हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेना आप इलकुल नहीं जाएगा सब्सक्राइब कीजेगा ताकि आपको इसी तरह के वीडियो सबस्बहले मिल सके धन्यवाद